उत्तर परदेश के कुशी नगर में रामकोला थाना छेत्र के कटगरी निवासी तीस वर्षिय बाबर को भाजपा के पक्ष में वोट देने और छेत्रिय विधायक पी अन पाठक की जीत पर गाउं में मिठाई बातने और पटाके फोड़ने पर उसके पलोसियों ने पीट-पीट कर उसे गमभेड रूप से घायल कर दिया हलाकि इलाज के दोरान एकनेजी अस्पताल में शोकरवार को उसकी मौत हो गई और शनिवार की रात में शव को गाउन लाया गया रविवार की सुबह आठ बजे परियन शव को घर के दरवाजे पर रख कर एशडियम को बुलाने की मांग करने लगे करीब 6 घंटे बाद मौके पर पहुँचे एशडियम कसेया वरुन कुमार पांडे ने पीढित परिवार को आरूपियों की गिरफतारी का श्वासन दिया छेत्रिय विधायक पी एएन पाठग ने पीढित परिवार के बच्चों की पढ़ाई की जिम्मेदारी लेते हुए नयाय दिलाने का श्वासन दिया हलाकि इस पूरे मामले में दो आरूपियों को गिरफतार भी किया गया है मामले में रविबार को मुख्यमंत्री योगी अजितनात ने ट्वीट करते हुए कुशी नगर के कटगर ही गावे बाबर की लोगों द्वारा पिटाई से मौत पर गहरा शोक विक्त किया है मुख्यमंत्री ने शोक संपक्ति परिजनों के प्रति संबेंदर विक्त किया है और उन्होंने इस पूरे मामले में कहनता से निस्पक्ष जांच है तो अधिकारियों को निर्देश्ट भी दिया है जटके तानी से गणासी से इंचा से अधावडी से मारल पुगरी अपरधान का लाहाँ जे मार दसों हम देख लेए यह लोग चार महीने से प्लान बना रहा था इसको मारने के लिए और धंकी जो दे रहे थे धंकी पे धंकी दे रहे थे और उसके बास एक दिन पथराव कि इसका घर फर कर तोड़ कि पूरे मारने वाले वाले लोग जितने भी थे सई उसके बास इसको मौका ढूंड़ दोने कम आरे कम मारे सई यह बस बिजए पी के इतने परचार परसार में लगा हुआ था इसके लिए यह लिए बहुत मतलब पूरा मतलब गुस्सा का सर पे उसके बस थाना रामकोला में गया उसके बस दीयम साहब के पास गया हर जगह फाईयार किया है कोई सुन हो नहीं हुआ है और ना ही कोई इसको बचाया है लाश्ट मिलब मारते मारते इसके जालने ही लिए थाना रामकोला के अंतरगत अभियोग संक्या 33 बटे 22 ने एक अभियोग पंजिकित किया गया था जिसमें पिरिद बाबर अली को गम्भीट चोटे आए थी जिसको लखनो रिफर किया गया था दौरान इलाज उस व्यक्ति की मिट्व 25 तीन 2022 को हो गई जिस अंदर में अभिय हुक्तगरों की ग्रतारी के पूरे प्रयास के जा रहे हैं दोनों ही वादी और प्रतिवादी दोनों ही पक्ष जो है एक ही समुदाएगा